देखिए numerical 3.1 क्या कह रहा है, जैसे हमने कहा कि numerical अपने आप बोलता है, बस आप केवल फुल स्टॉप तक पढ़िए नहीं, जल्दी जल्दी और, और करके पढ़ लिया और आंसर देख लिया, ठीक है। अब दिक्कत यहाँ आंसर वैसे नहीं आएगा ना कि जैसे कोई numerical छोटे क्लास में होता था, एक बार जोड़ देते थे संख्या को, एक बार माइनस कर देते थे, एक बार मल्टीप्लाई करते थे, कहीं ना कहीं से <coughs> आंसर निकल आता था। <coughs> यहाँ टेन टू पावर माइनस में आंसर आएगा। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि the storage battery of a car has E M F of 12 volt, यानी कि कार की बैटरी का ई एम एफ गिवन है। तो गिवन क्या हो गया, 3.1 है Question no. 3.1। इसका ई एम एफ गिवन है 12 वोल्ट की ये स्टोरेज बैटरी है, ठीक है। If the internal resistance of battery, internal resistance of battery कितना है, 0.4 है, 0.4 ohm. Internal resistance of battery 0.4 ohm. What is the maximum current has been drawn from the battery? I maximum निकालना है। देखिए वैसे तो मैक्सिमम करंट कब होगी, देखिए अगर ध्यान से देखें कि बैटरी का काम क्या है, <clears throat> बैटरी एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में करंट दे रही है। भाई बैटरी काम क्या है, एक बैटरी है उसका इंटरनल रेजिस्टेंस है, वो तो होता ही होता है। वो अब आप नहीं कहेंगे तब थोड़े अपने आप कहोगे होता होगा यार, देंगे तभी कर, कर, कहोगे ना। इसका ई एम एफ दिया हुआ है, इसका आर दिया हुआ है, और ये एक्सटर्नल सर्किट में करंट दे रही है, है ना। तो अगर एक्सटर्नल सर्किट में करंट दे रही है तो करंट का फार्मूला क्या होता है, E upon R plus R. अब आपसे कह रहे हैं मैक्सिमम करंट कितनी दे सकता है, तो उसके लिए हम जो चीज़ मिनिमाइज कर सकते हैं कर सकते हैं। तो यानी फॉर I max यहाँ हम क्या कर सकते हैं, फॉर मैक्सिमम करंट बड़ा वाला R is equal to zero है, बड़ा वाला आर एंड छोटा वाला आर, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जीरो होना चाहिए। तो ई आई मैक्स कितना हो जाएगा, E upon small R. E बोले तो 12, आर बोले तो 0.4, ये कट जाएगा, कितना आएगा, चार तिया बारह, यानी 30 एम्पियर की करंट। अब आप कहेंगे ये बताइए जब रेजिस्टेंस ही नहीं है तो करंट किसको देगा, हमसे उससे मतलब किसको देगा भाई, वो कनेक्टिंग वायर को कनेक्टिंग वायर में फ्लो कराएगा। हम रास्ते में कोई जो है रेजिस्टेंस नहीं लगा रखे हैं, नहीं समझे, करंट दौड़ रही है, मुझसे काम करा ले करा ले, आइए 30 एम्पियर करंट आइए आइए, नहीं आया वही रेजिस्टेंस। नोट करिए इसको, ये लीजिए एम्पियर हो गया, उसमें क्या दिक्कत है।